हेलो एंड welcome दोस्तों, Dip Electronics LAB में आपको फिर से एक दफ़ा स्वागत है। दोस्तों आज मैं रिपेयर करने जा रहा हूं ये सोनी टीवी को, जिसका पैनल टूट चुका है, यानी कि पैनल क्रैक हो चुका है। जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो पैनल जो है बिल्कुल बर्बाद हो चुका है। तो इस टीवी को कैसे हम रिपेयर करेंगे, इसे पैनल को रिप्लेसमेंट करके आपको पूरा प्रैक्टिकली दिखाऊंगा। तो अगर आपका भी टीवी का हालत ऐसी हो चुका है तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर ही आपको पता चलेगा कि पैनल वगैरह आपको कहाँ से किस तरीके से मिलेंगे और panel replacement करने का जो कॉस्ट होता है, यानी कि जो पैनल बदलने का जो चार्जेस होता है वो कितने होते हैं, वो सारे जानकारी आज के इस वीडियो के अंदर आपको प्रॉपर देखने को मिलेंगे। तो चलिए सबसे पहले दोस्तों इस टीवी को ओपन करता हूं और ओपन करने के बाद इसके अंदर किस नंबर का पैनल लगा हुआ है वो हम लोग देखता हूं, और देखने के बाद इसका रिप्लेसमेंट कैसे हम लोग LG panel को इंस्टॉल करके करूंगा, सारे जानकारी इसी वीडियो के अंदर देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों आप सभी लोगों को पता होगा कि पैनल सभी जगह पे अवेलेबल नहीं मिलता है, इसीलिए अगर आप हमारे से सस्ते में पैनल लेना चाहते हो तो आपको एक काम करना होगा, इस वीडियो के नीचे जो रेड बटन दिख रहा है उसके ऊपर प्रेस कर दीजिएगा। उसके साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकॉन दिख रहा है उसके ऊपर भी प्रेस कर दीजिएगा। आप भी चलिए देखते हैं कि कैसे पैनल बदलते हैं।
दोस्तों आपने टीवी का जो फ्रेम है, इस फ्रेम से पैनल को बाहर निकालने के बाद आपको देखना होगा कि ये जो पैनल के पीछे रिफ्लेक्टर लगा हुआ है इसके ऊपर कोई डस्ट वगैरह है या नहीं। अगर डस्ट रहेगा तो आपको उसको क्लीन करना पड़ेगा, चाहे आप कॉटन के ज़रिए यानी कि तुला के ज़रिए इसको क्लीन कर सकते हो या आपके पास कोई कॉटन है उसके ज़रिए भी आप क्लीन कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे जितने भी डस्ट वगैरह पड़ा हुआ था उसको क्लीन कर लिया हूँ। अब मैं इसके अंदर अपना जो नया पैनल है उसको फिट करूँगा, वो कैसे चलिए देख लेते हैं। ये रहा दोस्तों हमारा नया पैनल का पेटी। तो इसमें से हम एक पैनल को बाहर निकालेंगे और जब निकालेंगे तो इसको बहुत ही सावधानी बरतने पड़ेंगे, इसलिए मैं बात करना कम करता हूँ और इससे पैनल को उठा के अपने टीवी फ्रेम के अंदर फिक्स करता हूँ।
दोस्तों हमने पैनल को इस फ्रेम के अंदर सही सलामत बिठा दिया हूँ। जब आप इस पैनल को किसी भी टीवी फ्रेम के अंदर फिट करोगे उस समय आपको कॉर्नर पे ज़्यादा ध्यान में रखना होता है। अगर चार कॉर्नर सही सलामत बैठ गया इसका मतलब आपका पैनल सही सलामत इस बॉडी के साथ फिक्स हो चुका है। देखिए हमने इस चारों कॉर्नर पे कोई भी उठा हुआ नहीं है और पैनल जो है बिल्कुल बराबर जो है फिक्स हो चुका है। तो अब मैं इसके ऊपर जो फ्रेम लगा हुआ था उस फ्रेम को लगा के इसका जो टीकॉन है उस टीकॉन का कनेक्शन करके आपको दिखाता हूँ। दोस्तों हमने पैनल को सही सलामत फिक्स कर चुका हूँ और फिक्स करने के बाद ये जो हमारा पैनल का सोर्स पीसीबी है ये भी हमने यहाँ पे फिक्स कर दिया हूँ। इसके नीचे जो ये डबल साइड टेप था हमारा, इस टेप के जरिए यहाँ पे चिपका दिया हूँ। अब बारी आते हैं ये जो हमारा टीकॉन है इस टीकॉन के साथ इस पैनल को और इस मदरबोर्ड को कनेक्ट करना है। तो सबसे पहले हमें देखना होगा कि ये जो मदरबोर्ड का नंबर है, यहाँ पे देखिए कि हमारा जो मदरबोर्ड का नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है T.R83.816 और यहाँ पे देखिए पैनल का जो वोल्टेज यहाँ पे सेट करा हुआ है वो 12 वोल्ट सेट करा हुआ है, यानी कि हमारे पैनल के हिसाब से यहाँ पर जो वोल्टेज है वो सही सलामत सेट करा हुआ है। उसके बाद और एक चीज़ आपको ध्यान में देना होगा कि ये जो हमारा टीकॉन है इस टीकॉन का पॉजिटिव पावर सप्लाई इस साइड में है और जो पहले हमारा LVDS cable था उस केबल के अंदर भी same to same LVDS cable लगा हुआ है जो कि हमें इस टीकॉन के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पे देखिए इस LVDS cable का भी इस साइड पावर सप्लाई दिया हुआ है और हमारा इस टीकॉन का भी इस साइड पावर सप्लाई है। तो हम इस तरीके से सिंपली यहाँ पे लगा ही देंगे। यहाँ पे ये देख सकते हुए लग गया। उसके बाद हमारा इस टीकॉन के साथ पैनल का कनेक्शन करने के लिए ये FFC पत्ता जो कि पैनल के साथ ही मिलता है ये आपको लगाना होगा। चलिए मैं इसको लगा के आपको दिखाता हूँ कि कैसे आपको ये लगाना है। ये हमारा लॉक हो चुका है ये पत्ता और अब इस पत्ते को हम टीकॉन के साथ इस तरीके से कनेक्ट करेंगे। ये हमारा लॉक हो चुका है और अब मैं इस टीकॉन बोर्ड को यहीं पर स्क्रू के ज़रिए फिक्स कर दूंगा। यहाँ पे दो जो स्क्रू लगाने का जगह है यहाँ पर दिया हुआ है, तो स्क्रू के ज़रिए मैं इस जगह पे इसको फिक्स कर दूंगा। तो फिक्स करने से पहले मैं एक बार टीवी को ऑन करके देख लेता हूँ कि हमारा सारे कनेक्शन सही सलामत हुआ है या नहीं। इसके लिए हमें इसके अंदर पावर देना है। मैं पावर देके आपको दिखाता हूँ। दोस्तों इस टीवी के अंदर पीछे का जो फ्रेम है इसको लगाने से पहले मैं एक बार चेक कर लेना चाहूँगा कि हमारा पैनल सही सलामत इसके अंदर कनेक्शन हुआ है या नहीं। इसके लिए मैं इसको AC line पे दे देता हूँ। यहाँ पे मैंने दिया। उसके बाद इस पावर को स्विच को ऑन करा। उसके बाद इस टीवी के डिस्प्ले के अंदर कोई ग्राफिक्स बन रहा है कि नहीं एक बार देख लेता हूँ इसको स्टैंड बाई से रिलीज करके। देखिए स्टैंड बाई को रिलीज करने के लिए मैंने पावर बटन को प्रेस करा और आप देखिए कि यहाँ पे सोनी का लोगो आ चुका है, सोनी ब्राविया। और इसका ग्राफिक्स क्वालिटी आप देख सकते हो कितना ज़बरदस्त और पिक्चर क्वालिटी कितना ज़बरदस्त आपको देखने को मिल रहा है। तो हमारा पिक्चर तो सही आ चुका है और नो सिग्नल का ये जो मैसेज है ये भी उल्टा नहीं है, सीधा है। पिछली वीडियो के अंदर जो मैंने पैनल को इंस्टॉल करा था वहाँ पे जो हमारा पिक्चर है अप साइड डाउन आ रहा था, यानी कि जो उल्टा आ रहा था। लेकिन ये जो पैनल है इस टीवी के अंदर लगाने के बाद ये बिल्कुल सही है, तो हमें ज़्यादा जो मेहनत करने नहीं पड़ेंगे। अगर हमारा ये पिक्चर उल्टा आता तो हमें सॉफ्टवेयर करके इस पैनल को ठीक करना पड़ता, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल सही है। तो अब मैं इसको बंद कर देता हूँ और बंद करके पीछे का जो सारे कनेक्शन है मैं करके आपको फाइनल पिक्चर आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर आपको ग्राफिक्स उसके साथ साथ पिक्चर क्वालिटी आपको किस तरीके से दिखेंगे। उससे पहले मैं क्या करूंगा, यहाँ पे हमारा जो टिकॉन बोर्ड है इस टिकॉन बोर्ड को यहाँ पे परमानेंटली फिक्स कर लूंगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए, हमने इस टिकॉन बोर्ड को यहाँ पे परमानेंटली फिक्स कर चुका हूँ। अब इसका जो पीछे का हिस्सा यानी कि जो पीछे का कैबिनेट है उसको मैं लगा देता हूँ। उसके बाद मैं आपको इसके अंदर पिक्चर चला के दिखाता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो पिक्चर क्वालिटी कितना ज़बरदस्त और कितना शार्प है। तो अगर आप भी अपना टीवी के अंदर नया पैनल को लगाना चाहते हो, अपना टीवी का जो पैनल है वो क्रैक हो चुका है या किसी कारण के वजह से वो ख़राब हो चुका है, तो आप हमारे सर्विस सेंटर में आके अपना टीवी का पैनल को रिप्लेसमेंट करा सकते हो। बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस रेंज के अंदर आपका टीवी का जो डिस्प्ले है उसको रिप्लेस करके दिया जाएगा। तो मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया है। अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी प्रकार के और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। और हाँ, मैंने जैसे ही आप लोगों को बताया कि अगर आपका टीवी का पैनल को रिप्लेस करना चाहते हो तो हमारे सर्विस सेंटर में आ सकते हो। हमारा सर्विस सेंटर का लोकेशन एड्रेस डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उसके साथ ही साथ हमारा जो WhatsApp है, WhatsApp का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर किसी को भी हमारे साथ बात करना है तो नीचे दी हुई WhatsApp link के क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद जो भी आपके मन में मैसेज है, जो भी आप जानना चाहते हो, हमें पूछ सकते हो WhatsApp के जरिए। तो आज के इस वीडियो के अंदर इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए wish you all the best.